हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है rice smart Hindi YouTube channel पर। मैं तरुणा भारद्वाज अब आपको कराऊंगी geography के क्वेश्चंस, जहां पर प्रैक्टिस करके आप, अ, जो क्लास है, जब आपका एग्जाम होगा तो आप कॉन्फिडेंस के साथ जाएंगे। भाई देखिए, तैयारी तो आप करते हैं, लेकिन तैयारी के साथ साथ कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है और वो आता है सिर्फ प्रैक्टिस से। आप कितनी भी बार थ्योरी पढ़ें, कितनी बार सिलेबस पढ़ें, लेकिन जब तक उस सिलेबस से बनने वाले क्वेश्चंस और जो एग्जाम में आए हुए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप नहीं करोगे, कॉन्फिडेंस नहीं आता है, कहीं ना कहीं एक डर रहता है। तो जो चीज़ों को, जिन चीज़ों को आपको एग्ज़ाम रूम में फेस करना है, उनकी प्रैक्टिस यहीं पर करके जाइए और जाइए फिर आप पूरे एग्ज़ाम में कॉन्फिडेंस के साथ रहिए। और कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी होता है सफलता के लिए। तो चलिए, आपको तो पता ही है rice smart Hindi YouTube channel पर C H S L exam, C P O exam, M T S exam, Delhi police, जितने भी एग्ज़ाम्स हैं वनडे एग्ज़ाम, सभी के लिए यहाँ पर तैयारी करवाई जाती है। और जो मेरी क्लास है वो सब एग्ज़ाम के लिए आपको बेनिफिट करेगी, सब में ये यूज़फुल रहने वाली क्लास है। कोई भी वनडे एग्ज़ाम दे दीजिए आप, क्योंकि जीएस का लेवल बढ़ भी चुका है तो आपको और ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। मैथ्स भी पढ़ना है, रीजनिंग भी पढ़नी है, कंप्यूटर भी पढ़ना है, इंग्लिश भी पढ़नी है, करंट अफेयर्स भी पढ़ना है। टेंशन मत लीजिए, सब कुछ आपको rice smart पर मिलेगा। और ऑनलाइन के साथ साथ अब आप हमारे साथ ऑफलाइन भी जुड़ सकते हैं दिल्ली मुखर्जी नगर में। तो जो भी दिल्ली एनसीआर के बच्चे हैं वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो और पेशेंस के साथ बैठ जाइए पढ़ने के लिए। नोटबुक लेकर जरूर बैठा करो, जो भी आपको याद है बहुत अच्छा है, जो याद नहीं है उसको लिखें, याद करें और क्लास को यूटिलाइज करें। टाइम को यूटिलाइज करना है, अपने एक सिंगल मिनट भी वेस्ट नहीं करनी है। तो क्वेश्चन है क्या है, what is the international date line. तो इनमें से जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है वो है बच्चों 180 डिग्री देशांतर। जीरो डिग्री देशांतर से हमने पूरी पृथ्वी का स्टैंडर्ड टाइम मानक समय लिया हुआ है, जबकि 180 डिग्री देशांतर से हमने क्या किया हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किया हुआ है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है बच्चों, प्राइम मेरिडियन कहाँ से होकर गुजरती है? Prime meridian passes through Greenwich, Ujjain या फिर न्यूयॉर्क या फिर आपका टोक्यो। तो ग्रीनविच से होकर गुजरती है prime meridian. Prime meridian means देखिए जीरो डिग्री अक्षांश को आप क्या बोलते हैं, भूमध्य रेखा। जीरो डिग्री अक्षांश को कहा जाता है भूमध्य रेखा। इसी तरह से जो जीरो डिग्री देशांतर है, जीरो डिग्री देशांतर को प्राइम मेरिडियन या प्राथमिक यम्योत्तर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्राथमिक यम्योत्तर भी कहा जाता है, ठीक है। और ये ग्रीनविच से निकल होकर गुजरती है, क्योंकि यहीं पर क्या है, जी एम टी भी हम बोलते हैं, Greenwich mean time. Zero degree देशांतर से ही हमने पूरी पृथ्वी का स्टैंडर्ड टाइम लिया हुआ है। और ग्रीनविच कहाँ पर है? ग्रीनविच लंदन में है। कहाँ पर है? ग्रीनविच लंदन में है। तो यहीं से होकर गुजरती है इसीलिए। और ये वाला जो देशांतर है पूरी पृथ्वी के बीच में से गुजरता है, इसीलिए हमने क्या किया, इसी से हमने पूरी पृथ्वी का स्टैंडर्ड टाइम मानक समय लिया गया है। और इस जहाँ से पूरी पृथ्वी का मानक समय चलता है इसको हम बोलते हैं जीएमटी, ग्रीनविच मीन टाइम, ठीक है। और याद रखना कई बार ये क्वेश्चन इस लैंग्वेज में पूछते हैं, जीरो डिग्री अक्षांश को क्या बोलते हैं? भूमध्य रेखा। जीरो डिग्री देशांतर को क्या बोलते हैं? प्राथमिक यम्योत्तर या प्राइम मेरिडियन। या इनमें से कौन सी रेखा पृथ्वी के बीच में से गुजरती है? तो पृथ्वी के बीच में से कौन सी गुजरेगी? प्राइम मेरिडियन। और ये भी है आपकी देशांतर पूछे कौन सा देशांतर, तो प्राइम मेरिडियन, प्राथमिक यम्योत्तर, कौन सा अक्षांश? भूमध्य रेखा। तो चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भाई सभी बच्चे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है चैनल को, लगातार पढ़ना है। जो भी हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है वहाँ पर भी जाया करो, वहाँ पर भी रिवाइज कर लिया करो एक साथ। और जो भी बच्चे नए आते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि तभी आपको हर क्लास का नोटिफिकेशन टाइम से मिलेगा। हर क्लास के पीडीएफ के लिए क्या करना है बताइए फटाफट से कमेंट करके। हर क्लास के पीडीएफ के लिए अभी ज्वाइन करना है आपको हमारा टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और हम आपको मिलेंगे फेसबुक पर, इंस्टा पर, यूट्यूब पर तो है ही, मुखर्जी नगर दिल्ली ऑफलाइन पर भी मिलेंगे। तो जो भी दिल्ली एनसीआर के बच्चे हैं वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं मुखर्जी नगर ब्रांच में ऑफलाइन। क्वेश्चन है, वह परत जहां ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में कमी पूर्णतः अनुपस्थित होती है वह इनमें से कौन सी है? The layer where the decrease in the temperature with increasing altitude is totally absent. तो बच्चों होता क्या है कि हमारी जो पृथ्वी का वायुमंडल है वो पांच भागों में बटा हुआ है। ये हमारी अर्थ है, ये हमारी अर्थ है, इसके ऊपर वायुमंडल को हमने कितनी परतों में बांट दिया? पांच परतों में बांट दिया। पृथ्वी के पास जो है वो है क्षोभ मंडल, फिर इसके बाद है समताप, मध्यमंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल, फिर आपका ब्रह्मांड, ये स्टार्ट हो जाता है आपका ब्रह्मांड। अब ये पांच परतों में बटा हुआ है, लेकिन ये जो हमारा वायुमंडल है ये एक जैसा नहीं है। कहीं पर तापमान बढ़ता है, कहीं पर तापमान घटता है, तापमान अलग अलग है, गैसें अलग अलग हैं, वायु दाब अलग अलग है, मौसम की दशाएं अलग अलग है। तो होता क्या है कि क्षोभ मंडल में तो ऊपर की तरफ जाने पर तापमान घटता है, जबकि समताप, सम मीन्स एक समान, ताप मीन्स तापमान, तो यहाँ पर ना वायुदाब घटता है ना बढ़ता है, जबकि एक समान रहता है। तो आंसर आ जाएगा आपका ऊंचाई बढ़ने पर तापमान जहाँ नहीं घटता है, बढ़ घटता है या बढ़ता है, वो है आपका स्ट्रेटोस्फीयर, समताप मंडल, ठीक है। और स्ट्रेटोस्फीयर ऐसे भी मिलता है आपको, इसको स्ट्रेटोस्फीयर ही बोलते हैं, troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, exosphere. Hindi में भी जो बच्चे पढ़ते हैं कई बार ऐसा होता है इंग्लिश में लिख देते हैं जिस तरह की ये लिखा हुआ है, और रहता वही हिंदी में भी लिखा हुआ है, तो कन्फ्यूज़न तो रहेगा। तो जो टर्म्स आप हिंदी में पढ़ रहे हैं वो इंग्लिश में पढ़ें, और इंग्लिश वाले जो बच्चे हैं वो हिंदी में भी। तो देखिए अब समताप मंडल को स्ट्रेटोस्फीयर, मेसोस्फीयर, ये मध्य मंडल है, तो ऐसे आपको याद करना है। तो और लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर समताप मंडल देखिए एक तरफ तो ये क्वेश्चन है कि समताप मंडल में क्या होता है, तापमान ना बढ़ता है ना घटता है, बल्कि एक समान रहता है। लेकिन ओजोन गैस पाई जाती है, O three, O three gas यहीं पर पाई जाती है, ओजोन गैस। तो ओजोन गैस क्या करती है, सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेस को अपने अंदर अवशोषित कर लेती है। तो जिस भाग में समताप मंडल की ओजोन गैस है वहाँ का तापमान बहुत बढ़ भी जाता है। अब क्वेश्चन ये भी बनता है कि समताप मंडल के ऊपरी भाग का तापमान अचानक क्यों बढ़ जाता है? इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि यहाँ पर ओ थ्री है और वो सूर्य की पराबैंगनी किरणों को यहीं पर अवशोषित कर लेती है। सूर्य की पराबैंगनी किरणें बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होती है और ये पृथ्वी का तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगी, पृथ्वी को तबाह भी कर देंगी अगर ये डायरेक्ट पृथ्वी पर आए। लेकिन अच्छी बात है यहाँ पर ओजोन गैस भी है और ओजोन गैस को इसलिए हम बोलते हैं पृथ्वी का छाता, umbrella of the earth. Next question बच्चों आपके लिए है, बादल फटने का क्या मतलब है? क्लाउड ब्रस्ट मीन्स, आपने सुना होगा बादल फटना, तो बादल फटना किसे कहते हैं, क्या बादल फटते हैं? सबसे पहले अगर हम बात करें बादल क्या हैं, तो बहुत सारी जलवाष्प, बहुत सारी वाटर वेपर जब एक साथ जाकर इकट्ठी हो जाए तो उसको हम बोलते हैं बादल। ठीक है, जलवाष्प के ही बने हुए हैं बादल। अब बादल फटने का क्या मतलब है? कृत्रिम वर्षा का निर्माण, तूफान के साथ असामान्य रूप से भारी वर्षा, आकाश में बादलों के बिखरे हुए टुकड़ों की उपस्थिति, बादल वाले मौसम में किसी फसल के बीज बोना, बिल्कुल गलत है। तो बादल फटने का मतलब है तूफान के साथ असामान्य रूप से भारी वर्षा, abnormal heavy downpour of rain associated with thunderstorm. तो होता क्या है, मान लीजिए बादलों से वर्षा होती है, बादल के पास पानी होता है। अब बादल जो बारिश 10 दिन में करते हैं 4-5 घंटे में कर दे, अगर वो बारिश कुछ ही मिनटों में या कुछ ही घंटों में वो कर दे, एक घंटे में कर दें या 10 मिनट में कर दें, बहुत सारी बारिश 10 मिनट में कर दें, जिस जो कि करनी थी उनको एक महीने में, तो अब वो एक साथ पानी जब गिरता है तो उसको हम बोलते हैं बादल का फटना। तूफानी बोल, तूफान भी आता है, इससे बहुत ज़्यादा हानिकारक प्रभाव भी पड़ते हैं यहाँ, इससे मृत्यु भी हो जाती है, क्योंकि जो पानी पृथ्वी पर गिरना था 10 दिन में एक महीने में, वो कुछ ही मिनटों में गिर जाए तो तबाही तो होगी। बाढ़ भी आ जाती है, पर्वत टूट भी जाते हैं, इमारतें भी टूट जाती हैं, बहुत भयंकर प्रभाव दिखते हैं बादल के फटने के। तो बहुत ज़्यादा बारिश जब एक साथ आ जाए उसको हम बोलते हैं बादल का फटना। तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया है आपने, नहीं किया तो कर देना, यही आपकी गुरु दक्षिणा है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र नहीं है?
Which of the following is not a man made ecosystem. जो पारितंत्र होते हैं वो क्या होते हैं? पारितंत्र जीव जंतुओं के घर को बोलते हैं। जीव जंतुओं का जो आवास है और यह एक ऐसा क्षेत्र जिसमें कोई भी जीव उसी क्षेत्र में रहकर अपने जीवन की समस्त आवश्यकताओं को पूरी कर लेता है, उसको हम बोलते हैं पारितंत्र। और इकोलॉजी, पारिस्थितिकी तंत्र एक ऐसा विषय है जिसमें हम जीवों के आवास का अध्ययन करते हैं। तो जो पारिस्थितिकी तंत्र है, जो जीवों का आवास है, वो प्राकृतिक भी है और मानव निर्मित भी है। तो इनमें से कौन सा मानव निर्मित नहीं है? तो भाई बगीचे जो है वो मानव निर्मित नहीं है, ये तो बगीचे देखते हैं अभी। होम एक्वेरियम, बॉटनिकल गार्डन, घास स्थल। तो इनमें से जो है घास स्थल है, प्राकृतिक है घास स्थल, अपने आप उगते हैं, जबकि बगीचे का निर्माण मानव करता है। बगीचे में पेड़ पौधों की आकृति मानव लगाता है। खेत, और जब खेत है उसमें प्राकृतिक चीजें, लेकिन खेत में बीज मानव डालता है, सिंचाई मानव करता है, तो खेत, एक्वेरियम ये मानव निर्मित हो गए। बगीचे भी मानव निर्मित हो गए, क्योंकि भाई मानव ने बगीचों का निर्माण किया, मानव ने बगीचों में बगीचे लगाए, पेड़ों को कतार में लगाए, जबकि घास स्थल वो अपने आप उग जाते हैं। डाउन्स, पंपास, पेरीज, स्टेपीज ये घास स्थल हैं और यहाँ पर भी बहुत सारे तरह के जीव जंतु निवास करते हैं। तो ये सभी मानव निर्मित है और जो घास स्थल है वो है आपका पारिस्थितिकी तंत्र, लेकिन वो प्राकृतिक है, वो मानव निर्मित नहीं है। ये सभी मानव निर्मित है। एक्वेरियम भी जिसमें मछली होती है वो भी मानव निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सबके लिए, वायु प्रदूषण का प्राकृतिक स्रोत क्या है? Natural sources of air pollution are. तो जो एयर पोल्यूशन होता है उसके बहुत सारे कारक हैं। सबसे बड़ा कारक तो खुद मानव है। मानव ने इतने उद्योग धंधे लगाए कि वहाँ पर उद्योग धंधों की वजह से सी ओ टू की मात्रा बढ़ गई, धुआं आया और बहुत सारे हानिकारक प्रभाव हमें देखने को मिले। लेकिन प्राकृतिक रूप से भी वायु प्रदूषण होता है। क्या आपको पता है जो ज्वालामुखी विस्फोट जब होता है तो ज्वालामुखी से वैसे तो मैग्मा निकलता है, आप सबने पढ़ा होगा, ज्वालामुखी से मैग्मा निकलता है, लेकिन बच्चों ज्वालामुखी से बहुत सारी जहरीली गैस भी निकलती हैं, धुआं भी निकलता है, धूल के कण भी निकलते हैं और ज्वालामुखी खुद एक डिजास्टर है, लेकिन ये बहुत सारे डिजास्टर, बहुत सारे आपदाओं को भी जन्म देती है। ज्वालामुखी वायु प्रदूषण का भी कारण है, ज्वालामुखी मृदा प्रदूषण का भी कारण है, ज्वालामुखी भूकंप का भी कारण है, ज्वालामुखी सुनामी भी लेकर आता है। लेकिन जि, जिस तरह से ज्वालामुखी के नकारात्मक प्रभाव हैं, उसी तरह से ज्वालामुखी के सकारात्मक पॉजिटिव इफेक्ट्स भी हमें देखने को मिलते हैं। ज्वालामुखी ब्लैक सॉइल का निर्माण करती है, झीलों का निर्माण करती है, पठारों का निर्माण करती है, द्वीपों का निर्माण करती है। तो देखिए हर चीज़ के सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही प्रभाव देखने को मिलते हैं। तो ज्वालामुखी याद रखना प्राकृतिक स्रोत है ऐसा जिससे कि ज्वालामुखी वायु प्रदूषण होता है। जंगल की आग से भी होता है, धुआं निकलता है, लेकिन ये प्राकृतिक है, जो ssc ने माना है वो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है ना। प्राकृतिक स्रोत है, सूखी पत्ती जलने से धुआं, धूल से भरा तूफान, ये सभी हैं, समझ में आ रहा है ना, ये सभी हैं, लेकिन हमें एक ऑप्शन ठीक करना है और यही तो कंपटीशन है। कई बार हमें लगेंगे चार ऑप्शन ठीक है, कई बार लगेगा एक भी ऑप्शन ठीक नहीं है, तो ऐसा ही मिलेगा आपको। लेकिन प्राकृतिक रूप से जो भयंकर है वो माना गया है ये आपका ज्वालामुखी विस्फोट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, ज्वारीय वन को क्या कहा जाता है? टाइडल फॉरेस्ट कॉल्ड ज्वारीय वन। देखिए जो ये हैं आपके ज्वारीय वन, ये कैसे हैं? सदाबहार वन है। कैसे हैं? सदाबहार वन। ज्वारीय वनों को ही हम गराल वन, सुंदरी वन, डेल्टाई वन, अमराई वन भी कहते हैं। और विश्व के सबसे बड़े ज्वारीय वन कौन से हैं आपके? सुंदरबन डेल्टा। कहाँ पर उगा हुआ है? सुंदरबन डेल्टा जो है उस पर ही सुंदरी फॉरेस्ट है, जिसको विश्व धरोहर वर्ल्ड हेरिटेज में भी मिला लिया गया है। सुंदरबन का निर्माण, सुंदरबन जो डेल्टा है उसका निर्माण गंगा ब्रह्मपुत्र नदियों ने बंगाल की खाड़ी में मिलकर किया है और उसी पर वन उगे हुए हैं जिनको हम ज्वारीय वन भी कहते हैं। और ये कैसे होते हैं? सदाबहार होते हैं, क्योंकि दलदल में उगे हुए हैं और इनको वेलांचली वन भी कहा जाता है और इनको पर्यावरण के रक्षक भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, पृथ्वी का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? The largest ecosystem of the earth is biome, जलमंडल, स्थलमंडल या फिर जैवमंडल। तो जो हमारी पृथ्वी है इसको हमने चार बड़े भागों में बांट दिया। स्थलमंडल जो पृथ्वी का कितना भाग है? 29% भाग है। जलमंडल जो पृथ्वी का 71% भाग है। अब जब बायोम या फिर इस जैवमंडल, अब देखो क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र या पारितंत्र, जीवों के आवास को ही हम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। और सबसे बड़ा तो खुद पारिस्थितिक तंत्र या जीवों का आवास खुद पृथ्वी है। आप सबके घर हैं, सब जीवों के घर होते हैं, हमारा भी घर है, लेकिन सबसे बड़ा घर कौन सा है हमारी? हमारा घर है सबसे बड़ा पृथ्वी। तो सबसे बड़ा जो पारिस्थितिक तंत्र है वो है जैवमंडल, बायोस्फीयर, समझ रहे हो ना आप? क्योंकि जीवों के आवास को हम पारिस्थितिक तंत्र बोलते हैं, इकोसिस्टम जीवों के आवास को या घर को बोलते हैं, और सबसे बड़ा घर हमारा जैवमंडल है, क्योंकि जैवमंडल कौन सा भाग है? पृथ्वी का वो हिस्सा जिस पर जीवन पाया जाए, तो ये पूरा का पूरा एक जीवों का घर है। तो भाई पृथ्वी सबसे बड़ा घर है हमारा, उसको बचाने की जिम्मेदारी हमारी है। पेड़ लगाइए, वृक्ष लगाइए और पृथ्वी को बचाइए। क्वेश्चन है, भूगोल में गल्फ स्ट्रीम का तात्पर्य क्या है? In geography gulf stream refers to एक गर्म महासागरीय धारा, तेज हवा का बहाव, धाराएं एक खाड़ी से जुड़ती हैं, एक धारा का नाम। तो जो गल्फ स्ट्रीम है वो एक गर्म महासागरीय धारा है। क्या है? एक वार्म ओशन करंट है। समुद्र का जल एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलता रहता है और जलधाराओं के रूप में वो फिर चलता है। भूमध्य रेखा से जो जल ध्रुवों की तरफ जाएगा वो गर्म होगा, इसको हम गर्म महासागरीय धारा बोलते हैं। जो ध्रुवों से जल भूमध्य रेखा की तरफ आएगा वो ठंडा होगा, इसको हम ठंडे महासागरीय धारा बोलते हैं। तो हर महासागर में ठंडी धाराएं भी होती हैं और गर्म धाराएं भी होती हैं। तो इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, कौन सी महासागरीय धारा किस महासागर में है, कौन सी ठंडी है, कौन सी गर्म है, ये भी आपको करना है याद। चले देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भाई सभी बच्चे आंसर जरूर करेंगे, क्योंकि जब तक आप आंसर नहीं करोगे तो आपको कैसे पता चलेगा आपको क्या आता है क्या नहीं आता है। खुद का एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। तो एनालाइज कीजिए खुद का, अपनी कमियों को नोट करिए, उन पर काम करिए, उन पर सुधार करिए और जीवन में आगे बढ़िए। और rice smart के साथ रहिए हमेशा, और सारी प्लेलिस्ट आप चेक किया करो। जो बच्चे लाइव क्लास नहीं ले पाते हैं वो रिकॉर्डेड क्लास देखा करो और हर जगह हमें फॉलो करो, क्योंकि जहाँ पर भी आप देखोगे वहाँ rice smart आपको मिलेगा ज्ञान के साथ, ऐसा कुछ लेकर जो आपके एग्ज़ाम में आएगा, जो आपके एग्ज़ाम में हेल्प करेगा, जो आप में कॉन्फिडेंस लेकर आएगा। और सभी कुछ ज़रूरी है आपके एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए। और भाई जल्दी से सेल्फ डिपेंड बनिए, कब तक आप अपने पेरेंट्स पर डिपेंड रहोगे, तो खुद सेल्फ डिपेंड बनना है। छोटा सा जीवन है, इसी में सब कुछ करना है और आप कर सकते हैं। अपने बारे में नेगेटिव मत सोचिए, पॉजिटिव रहिए और जीवन में आगे बढ़ते रहिए। क्वेश्चन है, हिमालय को किस नाम से भी जाना जाता है? The Himalayas are also known by the name. तो हिमालय को हम किस नाम से जानते हैं? तो हिमालय को कहा जाता है फोल्ड माउंटेन, वलित पर्वत, क्योंकि हिमालय की उत्पत्ति वलन के पड़ने से हुई। जहां पर आज पता ही आपको हिमालय पर्वत है, वहां पहले टेथिस नाम का एक सागर था। सागर में नदियों ने कंकड़ पत्थर एलुवियम डिपॉजिट किए, उसमें फिर क्या हुआ, यूरेशियन और इंडियन प्लेट की वजह से उसमें वलन पड़े, मोड़ पड़े। वलन मीन्स होता है मोड़, फोल्ड पड़े, तो इसलिए हिमालय को हमने फोल्डेड माउंटेन बोल दिया। अरावली की अगर हम बात करें, अरावली विश्व का सबसे प्राचीन अवशिष्ट पर्वत है। तो जो पर्वत है उनकी उत्पत्ति अलग-अलग आधार पर हुई। उत्पत्ति के बाद फिर वो वर्तमान में किस अवस्था में है उसके आधार पर हम पर्वतों का भी वर्गीकरण करते हैं, नदियों का भी वर्गीकरण करते हैं। तो आप याद रखना, हिमालय को हम युवा पर्वत भी कहते हैं, क्योंकि हिमालय की ऊंचाई आज भी 1.5 सेंटीमीटर प्रति वर्ष की दर से बढ़ती है और जिसकी ऊंचाई बढ़ती है वो युवा है, यंग है। तो हिमालय को फोल्डेड माउंटेन और युवा पर्वत भी कहते हैं। जबकि जो अवशिष्ट पर्वत है या प्राचीन या ओल्डेस्ट माउंटेन है वो अरावली है। अच्छी बात है, भारत में ओल्डेस्ट माउंटेन भी है और यंग माउंटेन भी है। क्वेश्चन है, हिमालय की किस चोटी को सागर माथा भी कहा जाता है? Which Himalayas peak is also called Sagarmatha? तो प्यारे बच्चों, जो माउंट एवरेस्ट है उसको नेपाल में कहा जाता है सागर माथा। हिमालय की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, इसकी ऊंचाई है 8800, ऊंचाई कितनी है इसकी? 8848 मीटर, 8848 मीटर है।
याद रखना मीटर में है इसकी ऊंचाई और इसको कहा जाता है सागर माथा। हिमालय पर्वत केवल भारत में ही नहीं है, हिमालय पर्वत पाकिस्तान में है, नेपाल में है, तिब्बत में है, आपका अराकान योमा म्यांमार तक फैला हुआ है, पाकिस्तान में भी है, अफगानिस्तान तक फैला हुआ है। क्वेश्चन है आपके लिए, पाक जलडमरू मध्य किनके बीच स्थित है? The Palk Strait lies between Bengal की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, अंडमान व निकोबार, कच्छ की खाड़ी और खंबात की खाड़ी, लक्षद्वीप और मालदीव। तो पाक जलडमरू मध्य कहाँ पर है? तो यहाँ पर है ये आपकी बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, ठीक है। और यहाँ पर है बच्चों श्रीलंका, और यहीं पर है आपकी मन्नार की खाड़ी, यहाँ पर है मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी। और यहाँ पर है आपका पाक जलडमरू मध्य, यहाँ पर क्या है? पाक जलडमरू मध्य। तो किस किस के बीच हुआ है? बंगाल की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी के बीच में। तो आंसर बन जाएगा आपका ये बंगाल की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी के बीच में है पाक जलडमरू मध्य, ठीक है। याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और जो मन्नार की खाड़ी है यहाँ पर प्रवाल जीव या मूंगा या कोरल को बचाने का कार्य भी किया जा रहा है, क्योंकि कोरल ब्लीचिंग, प्रवाल विरंजन क्या होता है? प्रवाल विरंजन क्या होता है याद कीजिए, समुद्र के अंदर एक जीव रहता है जो रंग बिरंगे हैं, लेकिन तापमान के बढ़ने से उनका रंग भूरा हो जाता है, ब्राउन हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं कोरल ब्लीचिंग या प्रवाल ब्लीचिंग या प्रवाल विरंजन। तो उनको बचाने का कार्य किया जा रहा है मन्नार की खाड़ी में। क्वेश्चन पूछते हैं कि पहला आ, समुद्री जो समुद्री क्षेत्र बताइए जिसमें जीवों का बचाव किया जा रहा है, तो वो है आपका मन्नार की खाड़ी। यहीं पर है मन्नार की खाड़ी, यहाँ पर पाक जलडमरू मध्य। और खाड़ी आप बताइए आपको किसको बोलते हैं? समुद्र का जल जब तीन तरफ से स्थलखंड से गिर जाए उसको हम बोलते हैं खाड़ी। भाई बच्चों कमेंट जरूर करना है, क्लास आपको कैसी लग रही है, क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट में जरूर बताना है, हम आपके कमेंट देखते हैं। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से भारत का पहला ग्लोबल टेलीकॉम सिटी कौन सा है? Which is the India's first global telecom city in the following? Hyderabad, Noida, Kolkata या फिर बेंगलोर। तो पहला टेलीकॉम सिटी जो है वो है आपका बेंगलोर, जो कर्नाटक में है। यहाँ पर कंप्यूटर संबंधित, टेलीकॉम संबंधित काफ़ी उद्योग विकसित है, ये क्षेत्र काफ़ी विकसित है टेलीकॉम से संबंधित और कंप्यूटर संबंधित काम यहीं पर किए जाते हैं। क्वेश्चन है नेक्स्ट, खासी और गारो किस राज्य की भाषाएं हैं? The Khasi and Garo are the language of the state of. तो गारो खासी जयंतिया, गारो खासी जयंतिया ये पहाड़ियाँ भी हैं, ये जनजातियाँ भी हैं और ये भाषाएं भी हैं। कहाँ की? मेघालय। गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ भी हैं और मेघालय। गारो खासी जयंतिया पहाड़ियों की वजह से ही मेघालय में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। मेघालय में पूरे विश्व में सबसे अधिक बारिश होती है, जो पर्वतीय वर्षा का ही एक प्रकार है।
और यहीं पर ये गारो खासी जयंतिया भाषाएं भी हैं। क्वेश्चन आपके लिए, सिंधु नदी की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? Which is the longest tributary of river Indus? Sindhu नदी भारत और पाकिस्तान के बीच विवादित थी, जो चाइना से निकलती है, भारत में प्रवेश करती है और उसके बाद अरब सागर में जाकर गिरती है। लेकिन अब ये इस विवादित नहीं है क्योंकि 1960 में सिंधु जल समझौता हुआ था। सिंधु नदी की पांच मुख्य सहायक नदी हैं, झेलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलज, जिनमें से सबसे लंबी आपकी सतलज नदी। ठीक है, सबसे लंबी आपकी सतलज नदी, सिंधु की सहायक नदी। क्वेश्चन है आपके लिए, नर्मदा नदी किस स्थान से निकलती है? River Narmada originate from which river, which place? तो नर्मदा नदी निकलती है मध्य प्रदेश में। कहाँ से निकलती है? एमपी में निकलती है। यहाँ पर है अमरकंटक पठार, अमरकंटक से निकलती है। कहाँ से? अमरकंटक से निकलती है। और कहाँ पर जाकर गिरती है? नर्मदा नदी अरब सागर में गिरती है। और नर्मदा नदी पर ही सरदार सरोवर डैम और धुआंधार जलप्रपात भी स्थित है। क्वेश्चन पूछते हैं धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर है? तो धुआंधार जलप्रपात है आपका नर्मदा नदी पर। और ये डेल्टा नहीं बनाती, ये क्या करती है? एस्चुरी बनाती है। साथ ही साथ ये भ्रंश घाटी से होकर भी गुजरती है। क्वेश्चन है बच्चों आपके लिए, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? The longest dam in India is Bhakra, Nagarjuna Sagar, Hirakud या फिर कोसी। तो याद कर लीजिए, ये है आपका भाखड़ा डैम जो भारत का सबसे लंबा बांध है, और हीराकुंड जो भारत का सबसे ऊंचा बांध है। नागार्जुन सागर बांध जो बना हुआ है कृष्णा नदी पर। क्वेश्चन है आपके लिए, अंकलेश्वर किसके लिए जाना जाता है? अंकलेश्वर इज फेमस फॉर. तो अंकलेश्वर जो क्षेत्र है वो सोना, कोयला, गैस या तेल के लिए विख्यात है। बताइए फटाफट से आंसर करना है आपको और रेगुलर रहना है rice smart Hindi YouTube channel पर, क्योंकि इसी बार करना है आपको अपना एग्जाम क्लियर। ये खुद से वादा करना है, किसी और से नहीं, और अपने सपनों को तब तक किसी को मत बताओ जब तक वो पूरे ना हो जाए। और मेहनत कीजिए, सफलता शोर खुद मचा देगी आपका, सफलता सबको बता देगी कि आपने कितनी मेहनत की है, रिजल्ट बताएगा। तो बच्चों याद रखना अंकलेश्वर है, अंकलेश्वर है पेट्रोलियम ऑयल से संबंधित है ये, यहाँ से पेट्रोलियम निकाला जाता है, पृथ्वी के अंदर से ही निकाला जाता है पेट्रोलियम आदि। क्वेश्चन, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? Where is the Bandipur national park located? तो बांदीपुर है आपका कर्नाटक में। कहाँ पर है? बांदीपुर कर्नाटक में। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान है कर्नाटक में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऐसे पूछते हैं क्योंकि यहाँ से एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। क्लासिकल डांस, नेशनल पार्क कौन सा कहाँ पर है, ऐसे काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। भारत में शीतोष्ण वन अनुसंधान केंद्र किस शहर में है? In India the temperate forest research centre of centre is in which city? तो भारत में शीतोष्ण वन अनुसंधान केंद्र है शिमला में। कौन सा है? देखिए वन अनुसंधान है आपका दिल्ली में, लेकिन शीतोष्ण वन अनुसंधान केंद्र है शिमला में। ये याद रखना, यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है। क्वेश्चन है नेक्स्ट आपके लिए, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है?
Bandhavgarh national park is located in which state? Maharashtra, Madhya Pradesh, Gujarat या फिर Jharkhand. Very important question, repeated question है, याद कर लीजिए। जो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है वो है आपका मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा दालों का उत्पादन किया जाता है, मध्य प्रदेश में ही बांधवगढ़ है। ये रिपीटेड से क्वेश्चन है, मैं हर क्वेश्चन को नहीं बोल रही हूँ रिपीटेड है, लेकिन कुछ क्वेश्चन बच्चों रिपीट होते हैं एग्जाम में। तो ये थी आपकी आज की क्लास, लेकिन आपको रहना है rice smart के साथ और आपको करना है चैनल को अभी सब्सक्राइब, क्योंकि आपको हर रोज़ क्लास का नोटिफिकेशन तभी मिलेगा। और आप हमें फेसबुक, टेलीग्राम, यूट्यूब, इंस्टा सभी पर फॉलो करें, क्योंकि हर जगह आपके लिए हम कुछ ना कुछ रील्स के रूप में या किसी ना किसी शॉर्ट्स में कोई ना कोई शॉर्ट ट्रिक लेकर आते हैं। मैथ्स के भी, इंग्लिश, geography, कुछ ना कुछ नया लेकर आते हैं रील्स में, शॉर्ट्स में। तो हर जगह पोस्ट, जो कम्युनिटी वाला पोस्ट है वहाँ भी क्वेश्चन आप आपके लिए देख आ, लगाते हैं, तो वहाँ भी कम्युनिटी वाला जो ऑप्शन है यूट्यूब पर ही, वहाँ भी आप चेक किया करो। तो पता है ना आपको, आपका सिलेक्शन हमारा टारगेट है। तो बताइए क्या आपका सिलेक्शन आपका टारगेट है? आप खुद से वादा करना है आपको कि सिलेक्शन इस बार लेना है, rice smart के साथ रहना है। हम आपकी सफलता में हमेशा तैयार हैं, हम आपकी सफलता में हमेशा साथ हैं। तो भाई बच्चों लगातार रहिए rice smart Hindi YouTube channel के साथ और आपको करना है इसी बार अपना एग्ज़ाम क्लियर। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Take care and thank you.